Hello guys, welcome to my channel. Guys, ये लैपटॉप वाली टेबल है तो इसके लिए मैं मैट बना रही थी। तो देखिए मैंने किस तरह से बनाया है, चलिए आपके साथ शेयर करते हैं। तो मैंने इसके लिए एक पुरानी kurti ले ली है। आपकी कोई भी पुरानी old kurti है तो उसे आप इस तरह से रीयूज कर सकते हैं। तो ऊपर का भाग मैंने इस तरह से कट करके हटा दिया है, पूरा फ्रेश नीचे का सादा सादा कपड़ा निकाल लिया है। अब उसे इस तरह से टेबल में लगा लेंगे। ध्यान रखना है कि हमें इतनी इतनी लटक चाहिए होगी टेबल के चारों तरफ, तो बरोबर से चारों तरफ की लटक होनी चाहिए। और बीच में हमें इस तरह से निशान लगा लेना है पूरा टेबल के जितना बड़ा हमें मैट बनाना है। अब मेरे पास कुछ पुराने टुकड़े पड़े हुए हैं, कतरन पड़ी हुई है सिलाई की बची हुई, तो उसको मैंने इस तरह से रीयूज करके एक पीस बना लिया है। अब इसे मुझे इसी के बरोबर का, टेबल के बरोबर का पूरा तैयार करना है। तो इस तरह से जो भी टुकड़े पड़े हुए हैं उन्हें मैंने इस तरह से जोड़ते हुए पीस तैयार कर लेना है इसी के बरोबर का, जब तक तैयार ना हो जाए। तो जो भी टुकड़े हैं आपको बस थोड़ा सा जिस भी तरीके से आप जोड़ना चाहें, चाहें तो सिंपल तरीके से भी जोड़ सकते हैं और चाहें तो इस तरह से थोड़ा सा डिज़ाइन बना के, बहुत ही सरल होता है इस तरह से डिज़ाइन बनाना। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है, पूरा पीस बन के रेडी हो गया है इस तरह से। अब हमें एक फोम का पीस लेना है। आपके पास कोई साड़ी वगैरह से निकली हुई या कपड़ों से निकली हुई फोम भी हो सकती है, उसे भी आप यूज कर सकते हैं। तो फोम का पीस लेके टेबल के बरोबर का हमें कट कर लेना है, बिल्कुल जिस बरोबर का हमने पीस तैयार किया है। तो अब उसी के ऊपर इस तरह से रख के हमें बरोबर सारे साइड में जो किनारे किनारे कपड़े हैं वो सब कट करके बरोबर का पीस बिल्कुल तैयार कर लेना है। एक्स्ट्रा पीस सब हटा देने हैं। तो गैस इस तरह के और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पे आप देख सकते हैं और जिनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो doormat banana और डिजाइनर डाइनिंग टेबल के लिए मैट बनाना या टेबल के लिए किस तरह से आप मैट बना सकते हो छोटी छोटी बेकार पड़ी हुई कतरन से। और देखिए एक किनारे पाइपिंग लगा के नीचे अस्तर का एक कपड़ा रख के और ऊपर से पाइपिंग लगा दी है और देखिए कितना सुंदर मैट बन के रेडी हो गया है। इसी तरह मैंने ये भी मैट बनाया है स्लीपर वाला। आप चाहें तो हाँ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चाहें तो देख सकते हैं जाके। अब मैंने जो kurti वाला पीस निकाला था उसको चारों तरफ किनारे इस तरह से हमें फोल्ड कर लेना है और इतना इतना लटक रखना है, ये हमें ध्यान रखना कि इतनी लटक रहनी चाहिए इसमें। और इस तरह से बीच में उसके रख के मैट को मैंने सिलाई लगा दी पाइपिंग के किनारे किनारे से चारों तरफ से। और इतनी लटक होनी चाहिए इसमें कि हमें टेबल में अच्छे से ये आ जाए। तो देखिए मैं लगा के दिखाती हूँ आपको। तो इस तरह से अब हम टेबल के ऊपर इसे रख लेंगे।
और हमें क्या करना है कि इतना हमें फोल्ड करना था कि इसमें हम कोई भी डोरी या इलास्टिक डालना चाहें, आप प्लास्टिक भी डाल सकते हैं, जिससे कि आसानी से इसे आप टेबल के ऊपर रख के इस तरह से टाइट कर देंगे तो ये बहुत ही सुंदर लगेगा और बिल्कुल फिट हो जाएगा इसमें, फिसलेगा नहीं यहाँ वहाँ। और इस तरह से मैंने इसे अभी डोरी लगाई थी तो मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरह से डोरी को लेके टेबल के ऊपर रख के बाँध देना है हमें और डोरी को अंदर कर दीजिए और देखिए कितने अच्छा फिटिंग का बिल्कुल उसके टेबल के बिल्कुल फिटिंग का, टेबल टॉप के फिटिंग का बिल्कुल बन के तैयार हुआ है। और देखिए बनने के बाद कितना सुंदर लग रहा है। इसकी जो किनारी पाइपिंग लगी हुई है वो अलग से उभर के आ रही है तो देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है मैट। और अंदर मुड़ा हुआ कपड़ा भी नहीं दिख रहा है और ये अच्छे से फिटिंग भी हो गया इसमें तो फिसलेगा भी नहीं। आप इसमें आप रख के अच्छे से जैसे भी चाहें यूज कर सकते हैं। और जब भी गंदा हो जाए तो निकाल के आसानी से इसे धुल भी सकते हैं। तो इस तरह से आप घर में बेकार पड़े छोटे-छोटे टुकड़े हैं या पुराने कपड़े हैं उनको, उनसे आप इस तरह से रिसाइकल करके कितने सुंदर सुंदर डिजाइनर मैट वगैरह बना सकते हैं या और भी चीज़ें बना सकते हैं। तो गैस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जब भी कुछ खा पी रहे हैं इस तरह से प्लास्टिक का एक मैट रख लीजिए ऊपर से। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम शांति एंड बाय बाय।